नमस्कार, मैं Tejas Poonia और आप सब मुझे सुन रहे हैं Rolling Frames Entertainment पर। 21वीं सदी का Punjabi Cinema और उसके आर्थिक सर्वेक्षण पर मैं बात करूंगा। मन cinema, तन cinema, मेरा रोम रोम cinema. Cinema या फिल्मों का नाम लेते ही यह बात मेरे अंतर्मन में गूंजने लगती है। Cinema का कोई भी रूप हो, मुझे हमेशा से लुभाता रहा है। मुझे ही क्यों, बल्कि इस नश्वर दुनिया के अमूमन हर व्यक्ति ने कभी न कभी cinema ज़रूर देखा है। जब से इसका दृश्यांकन शुरू हुआ है, राजा महाराजाओं के समय से यह नाटक के रूप में था, तो वर्तमान में यह तकनीक के दौर में परिवर्तित हो गया है। और आज जब हमारा cinema एक शतकीय जीवन को पार कर चुका है, तो इसके विभिन्न रूप हमारे सामने नज़र आने लगे हैं। इन सब में क्षेत्रीय cinema ने भी अपनी एक अलग पहचान बनाई है। आज के समय में मराठी, तमिल, तेलुगु फिल्मों के सबसे अधिक रीमेक बनाए जा रहे हैं, किंतु इन सब के बीच Punjabi Cinema भी तेज़ी से सबके सामने अपनी पहचान बनाता नज़र आ रहा है। कई गायक और कलाकारों ने इस Punjabi Cinema, जिसे बॉलीवुड की संज्ञा भी दी जाती है, से निकलकर बॉलीवुड में भी अपनी पहचान तो बनाई ही, साथ ही अंतर्राष्ट्रीय फलक पर भी खूब चमक बिखेरी है। Punjabi Cinema भारत और पाकिस्तान दोनों देशों में समान रूप से प्रसिद्ध है और इसकी यही सबसे बड़ी विशेषता भी है। हालांकि कहने को तो बॉलीवुड भी पाकिस्तान में बखूबी पसंद किया जाता है, किंतु किसी क्षेत्रीय भाषा का दूसरे देश तक व्याप्त होना गौरवान्वित करने वाला विषय है। इसके पीछे एक बड़ा कारण यह भी है कि पाकिस्तान में भी punjabi भाषा बोलने और समझने वाले लोग अच्छी खासी संख्या में मौजूद हैं। अब बात करूं Punjabi Cinema के इतिहास या इसके निर्माण की प्रक्रिया की, तो संक्षेप में कह सकता हूं कि Punjabi Cinema, जो कि punjabi भाषा की लिपि अथवा गुरुमुखी लिपि या शाहमुखी लिपि में लिखा और तत्पश्चात फिल्माया जाता है, कि वर्तमान में भारत में लगभग एक सौ छियानवे स्क्रीन उपलब्ध हैं जहां यह दिखाया जाता है। और इसके मुख्य वितरकों में वर्तमान में Sippy Grewal production, White Hill production, Rhythm Boys entertainment और हम्बल मोशन पिक्चर्स हैं। विकिपीडिया से प्राप्त जानकारी के अनुसार Punjabi Cinema का सफल बॉक्स ऑफिस उत्पादन साल 2014 तक संपूर्ण रूप से 10 अरब यानी 140 मिलियन यूएस डॉलर था और राष्ट्रीय स्तर पर यह 9.5 अरब यानी 130 मिलियन यूएस डॉलर था। Punjabi Cinema की शुरुआत की बात की जाए तो इसका बनना साल 2028 की फिल्म बेटों की बेटी के साथ हुई, जो punjabi में सबसे पुरानी फीचर फिल्म होने का स्थान भी रखती है। तब से लेकर अब तक Punjabi Cinema में कई फिल्में बनाई गई हैं, जिनमें कई फिल्मों ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी ख्याति हासिल की है। यूँ तो साल 1920 के अविभाजित भारत देश, जिसे इतिहासकारों ने ब्रिटिश इंडिया की संज्ञा दी है, के पंजाब प्रांतीय राजधानी लाहौर में फिल्म का परिचालन शुरू हुआ। भारतीय फिल्म जगत की तरह ही punjabi भाषा में भी एक समय तक मूक फिल्में ही बनी। मुख्य कारणों से हिंदी cinema और अंतर्राष्ट्रीय फलक पर 21वीं सदी के आरंभ में punjabi भाषा की वर्ष 2000 में अविनाश वाधवान, उपासना सिंह, परमवीर और दीप शिखा अभिनीत केवल एक ही फिल्म रिलीज़ हो पाई थी, जिसका नाम था दर्द परदेसा दे।
एक दो साल बाद Punjabi Cinema में बड़ा परिवर्तन साल 2002 में आई फ़िल्म जी आया नू से देखने को मिलता है। अभिनेता हरभजन मान और मनमोहन सिंह द्वारा निर्देशित इस फ़िल्म को अब तक के सबसे बड़े बजट 9 करोड़ के साथ बनाया गया था। Punjabi Cinema का दांव उसके लिए बड़ी सफलता तथा संभावनाएँ लेकर आया। यहाँ से जो लहर Punjabi Cinema की बहने लगी थी, उसका रुख 2008 तक आते आते इतना विस्तृत हो गया कि एक के बाद एक बड़ी संख्या में फ़िल्में बनाई गईं, जिनमें शामिल थी हशर ए लव स्टोरी, यारियाँ, मेरा पिंड, लख परदेसी होए, हेवन ऑन अर्थ और सत श्री अकाल। साल 2009 में जग जियोंदियाँ दे मेले और तेरा मेरा की रिश्ता सुपरहिट फ़िल्में बनी, लेकिन अभी तक की सभी Punjabi फ़िल्मों में सबसे ज़्यादा कमाई करने का रिकॉर्ड मनमोहन सिंह की मुंडे यूके दे के नाम रहा। इस फ़िल्म ने Punjabi मनमोहन सिंह द्वारा निर्देशित दिल अपना का रिकॉर्ड तोड़ा और साल 2010 का Punjabi Cinema या कहीं बॉलीवुड के लिए एक बड़ी संभावना लेकर आया और इस वर्ष 16 फ़िल्में रिलीज़ की गईं। जिम्मी शेरगिल अभिनीत मेल करा दे रब्बा ने अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली Punjabi फ़िल्मों में सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए और 110 करोड़ रुपए की कुल कमाई की। इस प्रकार यह अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली Punjabi फ़िल्म बनी। साल 2011 में हर्षदीप कौर और यामी गौतम अभिनीत फ़िल्म एक नूर रिलीज़ हुई। Punjabi Cinema के इतिहास में अब तक ईश इमजीत कौर निर्देशित छावा दरिया द सिक्स रिवर सितंबर 2011 में रिलीज़ होने वाली पहली Punjabi महिला निर्देशित फ़िल्म थी। इसके अलावा यह पहली Punjabi फ़िल्म थी जिसे किसी महिला ने न केवल निर्देशित और निर्मित किया, अपितु स्क्रिप्ट राइटिंग यानी पटकथा लेखन का भी काम किया। फ़िल्म में गुलशन ग्रोवर, नीना गुप्ता, मनप्रीत सिंह, लखविंदर वडाली, क्रिस्टा कैनन और राणा रणवीर मुख्य भूमिका में थे। फरवरी 2011 में Punjabi पीटीसी चैनल ने panchkula में पहली बार पीटीसी Punjabi फ़िल्म पुरस्कार समारोह का आयोजन किया। यह समारोह Punjabi फ़िल्म उद्योग के लिए एक ज़बरदस्त औषधि तथा संजीवनी बूटी लेकर आया। ओमपुरी, प्रेम चोपड़ा, गुरदास मान, गुड्डू धानोआ, प्रीति सप्रू, रजा मुराद, सतीश कौल, मनमोहन सिंह, अमरिंदर गिल, गिप्पी ग्रेवाल, जस्सी जसबीर, पुनीत इस्सार, राकेश बेदी, राम विज, सुधांशु पांडे और आकृति कक्कड़ जैसे प्रसिद्ध कलाकार इसका हिस्सा बने। साल 2011 का Punjabi Cinema अब तक की बनी हुई प्रतीकात्मक एनआरआई वाली छवि वाली छवि से दूर हो गया और दलजीत दोसांझ अभिनीत द लॉयन ऑफ पंजाब और रणवीर सिंह अभिनीत धरती जैसी फ़िल्मों के आने के बाद एक सार्थक और रचनात्मक कहानियों की ओर रुख किया। जिन्हें मेरा दिल लुटिया साल 2011 की वह Punjabi फ़िल्म है जिसने 125 करोड़ रुपए की कमाई करके एक नया चैलेंज Punjabi फ़िल्म के निर्देशकों, कलाकारों तथा निर्माताओं के साथ समक्ष प्रस्तुत किया। मनदीप कुमार निर्देशित तथा बत्रा शोबीज प्राइवेट लिमिटेड द्वारा निर्मित धीरज रतन द्वारा लिखित इस फ़िल्म ने Punjabi फ़िल्मों की उस सीमा रेखा को पार किया जहाँ से खड़े होकर Punjabi Cinema को एक नए स्तर पर देखा जा सकता है, जिसमें अनेक संभावनाएँ भी विद्यमान हैं। अक्टूबर 2011 में आई फ़िल्म यार अनमुल्ले, जिनमें युवराज हंस जैसे नए कलाकार थे, तो वहीं उनके साथ प्रसिद्ध कलाकार हरीश वर्मा भी थे।
इस फ़िल्म ने भी बॉक्स ऑफ़िस पर अच्छी खासी कमाई की और यह आज भी Punjabi Cinema को पसंद करने वाले दर्शकों में, खास करके युवाओं के बीच खासी देखी जाती है। साल 2012 को Punjabi Cinema के सुनहरे दौर के रूप में याद किया जा सकता है। इस वर्ष Hollywood style film Mirza the untold story, जिसके सबसे बड़े बजट वाली फ़िल्म के साथ पर्दे पर उतरी, यह करीबन 90 करोड़ यानी एक सौ एक पॉइंट तीन दशमलव यूएस डॉलर की बड़े बजट वाली फ़िल्म रही। इसके ठीक बाद जट एंड जूलियट ने Punjabi सिने प्रेमियों के दिल में ऐसी पैठ बनाई कि इसे अब तक की Punjabi Cinema के इतिहास में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का खिताब अपने नाम किया। इस फ़िल्म ने Punjabi फ़िल्म उद्योग को एक साथ दो सुपरस्टार के रूप में दलजीत दोसांझ और अब नीरू बाजवा के रूप में मिलवाया। इसी वर्ष फिर कई प्रोडक्शन हाउसों ने बहुत सी कॉमेडी फ़िल्मों का उत्पादन शुरू किया और इन फ़िल्मों के निर्माण के फलस्वरूप Punjabi फ़िल्म उद्योग को बिन्नू ढिल्लो, गुरप्रीत घुग्गी, जसविंदर भल्ला, राणा रणवीर, करमजीत अनमोल और बी एन शर्मा जैसे कभी न भुलाए जाने वाले कॉमेडियन मिले। अगस्त 2012 में टोरंटो, कनाडा में पहली बार Punjabi अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म अकादमी पुरस्कार आयोजित किए गए। इस आयोजन के परिणाम स्वरूप Punjabi फ़िल्म फेस्टिवल अमृतसर, माँ बोली अंतर्राष्ट्रीय Punjabi फ़िल्म फेस्टिवल वैंकूवर और Punjabi अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म फेस्टिवल टोरंटो जैसे प्रतिष्ठित आयोजन सालाना आयोजित किए जाने लगे। साल 2012 के स्वर्णिम युग की अविरल सिने यात्रा ऐसी बही कि वर्ष 2013 में इसने एक और पड़ाव पार किया तथा दर्शकों के साथ साथ निर्माताओं, निर्देशकों के मन में जिज्ञासाएँ उत्पन्न होने लगी तथा नए अवसर की तलाश में कई युवाओं ने भी हाथ आजमाने शुरू किए। इसी वर्ष जट एंड जूलियट के सिक्वल के साथ प्रस्तुत की गई जट एंड जूलियट पार्ट टू, इसने अपनी प्रीक्वल के तमाम रिकॉर्ड को भी ध्वस्त किया तथा पाकिस्तानी पंजाब में पंद्रह से अधिक स्क्रीनों पर जट एंड जूलियट पार्ट टू को भी रिलीज़ की हरी झंडी मिली। Punjabi Cinema जगत में यदि इसके समानांतर फ़िल्मों को देखा जाए तो सामाजिक मुद्दों और पंजाब के मौजूदा हालातों की वास्तविकता को केंद्र में रखते हुए कई सार्थक फ़िल्में साल 2013 में बनी, जिनमें नाबर, स्टूपिड सेवन, सिकंदर, साडा हक, बिक्कर बाई सेटलमेंट, दस्तार, पंजाब बोलदा, हानि, दिल परदेसी हो गया आदि फ़िल्मों ने राष्ट्रीय पुरस्कार भी अपने नाम किए। इसी वर्ष बॉलीवुड की मैनी परमार द्वारा निर्देशित और निर्मित पहली Punjabi थ्री फ़िल्म की पहचान पहली थ्री फ़िल्म रिलीज़ हुई और एनिमेशन के मामले में Punjabi Cinema जगत फलने फूलने लगा। इरफान खान अभिनीत क्यूसा को कभी नहीं भुलाया जा सकता। इस फ़िल्म में शानदार अभिनय के लिए इरफान खान को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। क्वींसलैंड के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव में क्यूसा ने चार इनाम अपने नाम किए, जिसमें तिलोत्तमा शोम सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री, अनूप सिंह सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और सेबेस्टियन एडमिस्ट सर्वश्रेष्ठ सिनेमेटोग्राफी शामिल थे।
साल 2014 में पंजाबी फ़िल्मों की एक बाढ़ सी आई और इस साल तकरीबन 42 फ़िल्मों को रिलीज़ किया गया, जिनमें अधिकांशतः कॉमेडी फ़िल्में थीं। इस साल की सबसे सफल फ़िल्मों में चार साहिबजादे थ्री एनिमेशन आधारित फ़िल्म रही, जो बड़े पर्दे पर पहली ब्लॉकबस्टर हिट रही। मध्य प्रदेश, दिल्ली, पंजाब, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों की सरकारों द्वारा इस फ़िल्म को कर मुक्त भी कर दिया गया था। वैश्विक स्तर पर इस फ़िल्म ने कुल 700 करोड़ की कमाई की। चार साहिबजादे के अलावा गिप्पी ग्रेवाल की Jatt James Bond, Disco Singh, Double the Trouble, Diljit Dosanjh की पंजाब उन्नीस सौ चौरासी, मिस्टर एंड मिसिस 420, गोरियाँ नु दफ़ा करो शामिल थी। तो दूसरी ओर दिल को छूने वाली ऐसी फ़िल्में भी रही जिनकी ज़्यादा चर्चा सिने बाज़ार में नहीं हो पाई। इन फ़िल्मों में उन्नीस सौ चौरासी के दंश की पंजाब उन्नीस सौ चौरासी, कौम दे हीरे सैंतालीस से चौरासी, हुण मैं किसनू वतन कहूँगा शामिल थी। साल 2015, 2016 और 2017 में भी लगातार फ़िल्में बनती रहीं, किंतु चार साहिबजादे का वैश्विक रिकॉर्ड न जाने कब टूट पाएगा। इस तिलस्मी रिकॉर्ड को तोड़ने वाली ऐसी कई फ़िल्में हाल ही के वर्षों में भी पंजाबी फ़िल्म उद्योग के खाते में नज़र नहीं आती हैं। प्रतिस्पर्धाओं के इस सिनेमाई बाज़ार का असर भी सबसे ज़्यादा पंजाबी फ़िल्म उद्योग पर ही पड़ा है। पंजाबी भाषा क्षेत्रों में कम से कम cinema स्क्रीन का होना इसके लिए बड़ी समस्या है और एक बड़ी समस्या संभवतः इस उद्योग जगत ने विदेशों में अपनी पैठ बनानी शुरू की, जहां पंजाबी भाषा के जानकार अच्छी खासी संख्या में निवास करते हों। इन देशों में अंतरा ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, मलेशिया, न्यूजीलैंड, कनाडा आदि शामिल है। हाल ही के वर्षों में कनाडा पंजाबी फ़िल्मों की शूटिंग के लिहाज से सबसे अधिक लोकप्रिय स्थान है और यह वर्तमान में पंजाबी फ़िल्म उद्योग का दूसरा सबसे बड़ा बाज़ार भी है। यही कारण है कि कई पंजाबी फ़िल्मों ने विदेशी बाज़ारों में भी बॉलीवुड फ़िल्मों की कुल कमाई के रिकॉर्ड को भी तोड़ा है। साल 2018 में पहली बार युद्ध आधारित पंजाबी फ़िल्म सज्जन सिंह रंगरूट शामिल रिलीज़ हुई। प्रथम विश्व युद्ध पर आधारित इस फ़िल्म ने भी अच्छी खासी कमाई की। पंजाबी फिल्मकारों को इस तरह की कुछ प्रेरणास्पद कहानियों और प्रेरणा स्रोत कहानियों पर फ़िल्म बनाने के लिए तथा उन पर सोचने के लिए फिर से मजबूर किया। इन सभी तथ्यों के आधार पर देखा परखा जा सकता है कि पंजाबी फ़िल्म उद्योग भी अन्य क्षेत्रीय भाषाओं की फ़िल्मों के साथ कदम ताल करता हुआ उन्हें ही नहीं, अपितु बॉलीवुड को भी कड़ी टक्कर देने का निरंतर प्रयास करता नज़र आ रहा है। धन्यवाद।